नमस्ते भैया, नमस्ते सभी को। तो अभी हम अभ्यास एक के स्टेप थ्री पे चर्चा कर रहे थे। अभ्यास एक में स्वयं द्वारा स्वयं को देखने का अभ्यास कर रहे थे। उसमें हम लोगों ने स्टेप वन पे अपनी कल्पनाशीलता के प्रति सजग होने का अभ्यास किया। कल्पनाशीलता में मुख्य रूप से भाव के प्रति सजग होने का अभ्यास किया और ये प्रयास किया कि भाव दिखे, भाव के आधार पर विचार दिखे, उसके आधार पर हमें आशा दिखाई दे और पूरी कल्पनाशीलता दिखाई दे। इसमें ये बात हमने ध्यान में रखा कि कोई प्रतिक्रिया नहीं करनी है, कोई भाव या विचार को बदलने का प्रयास नहीं करना है, कोई उस पर आरोपित नहीं करना है, जैसा है वैसा देखना है। तो इस अभ्यास को हम लोग बनाए रख रहे हैं। मुझे लगता है कि हमें से कई साथी अब इसको ठीक से कर पा रहे होंगे। इसमें चैट बॉक्स में रिस्पॉन्ड कर सकते हैं कि हम से कितने साथी अब भाव को देख पा रहे हैं। हो सकता है जब शुरुआत किया था तो विचारों को ही देख पा रहे थे, अब भाव को देख पा रहे हैं। खासतौर पर जो अपने Batch seven के साथी हैं वो लोग रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। जी बढ़िया, तो एक अच्छी उपलब्धि है, है ना, क्योंकि भाव में परिमार्जन से ही ज्ञान की शुरुआत है। अपने भाव को सजग होना, फिर उसका भाव का मूल्यांकन करना, फिर उसमें परिमार्जन के लिए काम करना। तो स्टेप वन में हमने भाव के प्रति सजग होने का अभ्यास किया, स्टेप टू में उसका मूल्यांकन किया और इस बात को देखने का प्रयास किया कि मेरे अंदर इस क्षण जो भाव है वो मुझे सहज रूप से स्वीकार है कि नहीं। स्टेप थ्री में अब हम उसके साथ अपनी स्थिति को देखने का प्रयास करें कि मेरी स्थिति इस भाव के साथ सुखद है कि दुखद है। तो कल हम लोगों ने अभ्यास शुरू किया था, उस पर असाइनमेंट लिया था कि हम इसको अपने आप में ऑब्जर्व करेंगे। तो मैं मूल्यांकन कर रहा हूँ कि मेरे भाव विचार का मेरी इस क्षण की स्थिति पर क्या प्रभाव पड़ता है। इस भाव के साथ मैं स्वयं में आराम में हूँ या परेशान हूँ, संगीत में हूँ या अंतर्विरोध में हूँ, सुखी हूँ या दुखी हूँ। उदाहरण के लिए आप स्थिति का मूल्यांकन कर सकते हैं कि जब आप में स्नेह का भाव रहता है और जब आप में द्वेष का भाव रहता है, तो दोनों स्थितियों में आपकी खुद की स्थिति क्या बनती है। पहली स्थिति आपकी सुखद होती है, दुखद होती है। दूसरी स्थिति आपकी सुखद होती है, दुखद होती है। तो आप पाएंगे कि जब भी मुझ में ऐसा भाव रहता है जो मुझे सहज स्वीकार है या इसकी मैं निरंतरता को बना रखना चाहता हूँ, तो उस भाव के साथ मैं आराम में रहता हूँ, संगीत में रहता हूँ, सुखी रहता हूँ। जिस क्षण भी मुझ में ऐसा भाव आता है जो मुझे सहज स्वीकार नहीं है, मैं जिसकी निरंतरता नहीं बनाए रखना चाहता, उस भाव के साथ मैं परेशान होता हूँ, अंतर्विरोध में जाता हूँ, दुखी रहता हूँ।
तो ये हमको दिखाई देगा कि क्षण क्षण में मेरी स्थिति एक प्रकार की होती है, या तो मैं आराम में हूँ या आराम में नहीं हूँ, सुख में हूँ या सुख में नहीं हूँ। और जो मेरी स्थिति बन रही है वो मेरे भाव के आधार पर बन रही है। कोई भी सूचना बाहर से आ रही है, परंतु जो मेरे अंदर भाव बना हुआ है उसके साथ मैं उस पर विचार करता हूँ और उससे मेरी स्थिति तय होती है। बाहर से कोई सूचना आने से तय नहीं होती है ना। तो मेरा सारा सुख दुख मेरे भाव और विचार में ही है, इसलिए इसके प्रति सजग होना आवश्यक है, इसका मूल्यांकन करना आवश्यक है। तो हम लोगों ने कल ये अभ्यास किया है, इसको हम लोग आज भी करेंगे और हम लोग इसे एक प्रैक्टिस सेशन के रूप में कर रहे हैं U H V three के कोर्स के साथ। तो एक तरफ तो कंटेंट को हम लोग एक्सप्लोर करते जा रहे हैं, उसको डिटेल करते जा रहे हैं, उसकी बारीकियों पर ध्यान देते जा रहे हैं। दूसरी तरफ उसके साथ वास्तविकता को जैसा है वैसा देखने का अभ्यास कर रहे हैं और वास्तविकता को के क्रम में स्वयं को देखना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि मैं ही देखने वाला हूँ। तो मेरे अंदर जब तक वो होश न बन जाए, मेरे अंदर जब तक कि देखने की प्रवृत्ति न बन जाए, जानने की प्रवृत्ति न बन जाए, तब तक मेरे अंदर कोई गुणात्मक परिवर्तन नहीं होता, परिमार्जन नहीं होता। तो एक तरफ तो हम पूरे अस्तित्व की व्यवस्था को लेकर प्रस्ताव को ले रहे हैं, उसकी बारीकियों को सुन रहे हैं, उसको विश्लेषित कर रहे हैं, चित्रित कर रहे हैं, उसको स्वयं में जांच रहे हैं, जी कर देखने का प्रयास कर रहे हैं। और दूसरी तरफ उसके साथ साथ जुड़ा हुआ है कि जब जांच रहे हैं तो उसको सीधा सीधा अपने आप में देखने का प्रयास भी कर रहे हैं। तो कल्पनाशीलता को देख रहे हैं, कल्पनाशीलता का मूल्यांकन कर रहे हैं और उसमें फिर हम अपने सहज स्वीकृत भावों को आगे बारीकी से देखने का <clears throat> अभ्यास करेंगे। तो कल दिन भर के अभ्यास से यदि कोई आपका प्रश्न बना हो, कोई कठिनाई आई हो तो उसको शेयर कर सकते हैं।
हाँ भैया जी नमस्ते, सबको नमस्ते। भैया ये आपने तो कई बार मेरे को बताया है भाव और विचार, लेकिन मैं एक बार फिर से समझना चाहता हूँ।
नमस्ते।
तो जो विचार होता है, पहली बात तो भाव और विचार जो है वो कल्पनाशीलता में बनता है, मतलब चयन, इच्छा, चयन, आस्वादन, ये सब मिला के। तो जो विचार होता है क्या वो चयन आस्वादन है, और जो भाव होता है वो संबंधों के बीच में है? इसको जरा फिर से एक बार बताइएगा तो।
जो विचार है वो तुलना और विश्लेषण है, जो भाव है वो संबंध के अर्थ में है या संबंध के अन्यथा है, परंतु उसका जो कनेक्शन है वो संबंध से ही है, भागीदारी से है। तो भाव हमारे भागीदारी से जुड़ा होता है, विचार में हम उसको विश्लेषित करते हैं। तो भागीदारी का जो मूल है वो भाव है, उसके साथ हम भागीदारी का विश्लेषण करते हैं, इकाई का भी करते हैं, इकाई कैसी है, किस प्रकार की है। और जो चयन आस्वादन है वो आशा में है कि जब भी हम विश्लेषण करते हैं, तुलन करते हैं, तो उसके साथ हमारे अंदर कुछ आस्वादन होता है।
जो भाव है हमारे अंदर उसका भी आस्वादन होता है, है ना। उसके साथ जो हम तुलन विश्लेषण कर रहे हैं उसके आधार पर भी आस्वादन होता है। तो ये सारा कुछ हमारी कल्पनाशीलता में चलता रहता है और उसके आधार पर फिर हम चयन करते हैं। तो भाव भागीदारी से जुड़ा है। जो भागीदारी से हमारा जुड़ाव है वो सहज स्वीकृति के आधार पर भी हो सकता है, मान्यता के आधार पर भी हो सकता है, संवेदनाओं के प्रभाव में भी हो सकता है, तीनों प्रकार से हो सकता है।
अच्छा भैया, भैया जी जो जो विचार है उसमें सिर्फ हम विश्लेषण करते हैं और तुलन करते हैं, यही करते हैं विचार में।
हाँ हाँ,
अच्छा, इसके अलावा जो करते हैं, चाहे वो अ, भागीदारी हो या चयन आस्वादन हो, ये भाव में करते हैं।
नहीं नहीं, चयन आस्वादन आशा में है, भाव में इच्छा के स्तर पर हम करते हैं। जैसे अभी भी आप देखिए, अभी आप कुछ पूछ रहे हैं, है ना, आपका भाव क्या है? तो समझने के समझने का भाव है, है ना।
मेरा भाव समझना है। हाँ।
उसके साथ मेरे से अगर बात कर रहे हैं तो मेरे प्रति भी कोई भाव होगा, संबंध का भाव होगा।
हाँ, संबंध का भाव है।
फिर इसके साथ आप विश्लेषण कर रहे हैं कि जब मैंने कहा कि आप कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं, तो आपने विश्लेषण किया कि अभी सही अवसर है कि नहीं, हैंड रेस करना है कि नहीं, अभी करना है बाद में करना है, है ना।
हम्म हम्म हम्म
फिर वेरियस ऑप्शन है आपके पास, उस सारे ऑप्शन के साथ आपने तय किया कि हाँ अभी हैंड रेस करना है।
हम्म हम्म
तो फिर जब भी आप इसको तय कर रहे थे कि हैंड रेस करना है कि नहीं करना है, तो आपके अंदर कुछ आस्वादन भी हो रहा था
हम्म हम्म हम्म
ना। संबंध के भाव के साथ आप समझना चाहते हैं, इसका भी कुछ आस्वादन हो रहा था, तो आस्वादन उसके साथ में चल रहा है। फिर आपने चयन किया कि हैंड रेस करते हैं, तो हैंड रेस किया। फिर जब अवसर मिला तभी आप बोल भी रहे हैं, तो बोलने के क्रम में भी आपके अंदर कुछ भाव है, क्या बोलना है इसका विश्लेषण कर रहे हैं, ठीक। और इसके साथ आपके अंदर कुछ आस्वादन भी हो रहा है कि बात समझ में आ रही है कि नहीं,
हम्म हम्म
ठीक। फिर आप चयन भी कर रहे हैं कि अब कहना है कि समझ में आ गया या अब कहना है कि और प्रश्न करना है। ये सारा कुछ आपके अंदर हो ही रहा है ना।
हम्म। अच्छा, ये बड़ी बारीकी वाली चीजें हैं, क्योंकि अभी तक तो ऐसा लगता था कि ये सब चीजें तो ऑटोमेटिक वे में होती हैं, मतलब इतना कभी ध्यान नहीं गया, अभी और और अभ्यास की जरूरत है इसमें मेरे को। ठीक है भैया, धीरे धीरे अभ्यास होगा।
हाँ, अभ्यास की जरूरत है वो ठीक है,
हम्म
अभ्यास की जरूरत है ठीक है। तो अच्छी बात है, अभी आपने भागीदारी भी बढ़ाई है तो आपके अंदर थोड़ी और प्रवृत्ति बनेगी ध्यान देने की, है ना।
हम्म
तो उसके साथ अभ्यास और प्रगाढ़ होगा, अभ्यास और बढ़ेगा आपका।
हम्म हम्म।
बढ़िया भैया जी।
बढ़िया भैया, एक चैट बॉक्स में मैसेज है इंग्लिश वर्ड्स का, तो मैं जो इंग्लिश वर्ड जो hindi वर्ड्स बोल रहा था बेसिकली वो imagination की एक्टिविटीज हैं। तो चित्रण कर रहे हैं यानी इमेजिंग, विश्लेषण कर रहे हैं यानी एनालिसिस, एनालाइजिंग, तुलन कर रहे हैं यानी कंपेयरिंग, आस्वादन कर रहे हैं मतलब टेस्टिंग, चयन कर रहे हैं मतलब सेलेक्टिंग।
हेलो, नमस्ते भैया, नमस्ते सभी को।
जी नमस्ते।
आ, मैं कल का एक अ, जो अ, क्या बोलते हैं इंसिडेंस हुआ वो शेयर करना चाहती हूँ। अ, तो ये भाव और विचार का जो अ, ये, क्या बोलते हैं सोचना जो चल रहा था वो दिन भर चल रहा था। तो I was thinking about it most of the time yesterday. तो एक मैं, मैं बच्चों का इवैल्यूएशन ले रही थी और उसमें एक बच्चे ने गलती की, मतलब वो गलती ऐसी गलती की जो मैं बार बार उनको समझा रही थी कि ये नहीं होना चाहिए, ऐसे से तुम्हारा प्रोग्राम रन नहीं होगा एंड ऑल, लेकिन उसने वही गलती की एंड she was like कि मैं सब सही किया मैम, सिस्टम ही नहीं रन कर रहा है, ऐसा कुछ हुआ। तो एक दो बार मैंने उसको हेल्प कर करने की कोशिश की, लेकिन मेरा भी ध्यान नहीं गया जो आ, क्या बोलते हैं बिग मिस्टेक उसने किया था। फिर जब मैं उसको इवैल्यूएट कर रही थी फिर ध्यान गया थोड़ी देर बाद, तो मैंने उसको बोला तुमने ऐसे कैसे गलती की है, तो बोले नहीं मैम वो तो ऐसे ही हो गई। तो मुझे गुस्सा आ गया अचानक से कि ऐसे कैसे ऐसे ही हो जाती है। मैंने उसको जोर से डांट दिया वहां पे। फिर मुझे इमीडिएटली लगा कि ये विरोध का भाव क्यों आया मेरे दिल में, तो शायद मैं मैंने फिर वहीं रोक दिया, मैं अपने केबिन में चली गई, खुद को शांत किया मैंने, दो ही मिनट में बाहर आई, फिर उसको मैंने समझाया और उसका प्रोग्राम रन कर करके दिया उसको समझा के। एंड तब तक वो बच्ची, मतलब क्योंकि मैंने डांट दिया था तो रोने में आई थी, तो फिर उसको बोला मैंने कि रोना वोना नहीं, it's okay, I am sorry मैंने तुमको डांटा। फिर uh, वो ठीक है बोली, उसने लिखा है एंड ऑल। फिर मैंने मुझे ऐसे लगा खुद को कि <clears throat> उसको मैंने डांटा सबके सामने था और सॉरी मैंने उसको पर्सनली बोला, तो ये सही नहीं किया मैंने। फिर मैंने पूरे वो उनके batch के सामने मतलब जोर से उसको बोला कि I am very sorry कि मैंने तुमको डांटा, लेकिन जो गलती तुमने की उसने मुझे गुस्सा दिलाया, but I am really very sorry, तो तुम टेंशन मत लो, ऐसा बोल के। फिर उसके दोस्त को भी बाद में वो चली गई तो उसके दोस्त को भी बोला मैंने कि चली गई क्या वो, तो बोले हाँ। तो मैं बोले उसको बोलना कि मैम को बहुत बुरा लग रहा था, तुमको डांट दिया, तो तुम कुछ टेंशन नहीं लेना, आराम से पढ़ना अभी एग्जाम्स के लिए ऐसा। तो मतलब आ, ये तो मैंने इमीडिएटली रियलाइज किया कि विरोध का भाव क्यों था, क्योंकि वो बच्ची जिस अ, उसकी दोस्त और वो कभी पढ़ते नहीं है ठीक से। अब मैंने उनको पर्सनली भी बहुत बार बोला था कि तुम लोग आओ मेरे पास, तुमको नहीं समझता है तो मैं अलग से समझा दूंगी वगैरह, लेकिन वो इनिशिएटिव उनकी तरफ से नहीं रहता है। तो शायद शायद कहीं विरोध का भाव बहुत स्ट्रांग नहीं था मेरे हिसाब से, जैसे अब मैंने खुद को एनालाइज किया, लेकिन था जरूर। तो शायद उसी का वो रिजल्ट था, या फिर मैं बहुत दिन भर में ब- थक भी गई थी और ऐसे मिस्टेक जो मैंने मत करो बोल के सौ बार उनको बोला था उसने की, तो उसकी वजह से मुझे गुस्सा आया, जो भी मैं, लेकिन मुझे गुस्सा आया और मुझे बहुत बुरा लगा उस बात का। तो न, मतलब ये तो मैंने रियलाइज किया कि क्या भाव था और वो वैसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन भैया मैं ये जानना चाहती हूँ कि मतलब काम तो कर रही हूँ मैं, लेकिन अभी भी कभी कभी ये इन चीजों से जो मैं बताती हूँ बच्चों को, बच्चे नहीं करते हैं, तो मुझे गुस्सा आता है। तो इन्हें उसको कैसे और कंट्रोल करना <laughs> चाहिए?
<laughs> तो कंट्रोल करने का मुद्दा नहीं है जी।
ए- ए- गुस्सा तो नहीं।
एक अच्छी बात तो यह है कि जहाँ पहले कोई स्थिति हो सकती थी बेहोशी की, तो उससे आप बाहर निकल आए, अब आपको पता चला कि देखो मेरा भाव बिगड़ा।
हम्म।
तो उसी एक स्थिति ये भी हो सकती थी कि भाव बिगड़ा, उसको जस्टिफाई करते कि नहीं बिल्कुल ठीक है, ऐसे लोगों के साथ ऐसे ही ट्रीट किया जाता है, उससे भी आप बाहर निकल पाए, है ना, आपने उसको अपोलोजाइज भी किया।
हम्म। हम्म।
अब आगे का जो काम है वो ये है कि हम अपने भाव से सजग रहें और हम अपने अंदर जो सहज स्वीकृत भाव है उसको इंश्योर कर पाए।
हम्म।
अपने को दिखता है कि अल्टीमेटली मुद्दा कॉम्पिटेंस की कमी का है, इंटेंशन की कमी कमी नहीं है, पोटेंशियल की कमी नहीं है, है ना।
हम्म।
और इसके लिए वही प्रोग्राम समझने का जो मेरे लिए है, तो कॉम्पिटेंस की कमी है।
हम्म।
इस बात को अगर हम ठीक से अपने आप में सहज रूप से देख पाएंगे तो उसके अनुसार कार्यक्रम बना पाएंगे।
हम्म।
तो अभी आप जो कर रही हैं, आप सुबह U H V three का सेशन अटेंड कर रही हैं, भाव को देखने का और परिमार्जन का अभ्यास कर रही हैं, तो यही है विधि, तो यही है।
हम्म। ओके। नहीं, वैसे भी मैं अ, पहले भी ऐसे होता था कभी, और मुझे लगता था कि नहीं मैंने फालतू में डांट दिया, तो मैं हमेशा से ही सॉरी बोलते आती बोलते आई हूँ बच्चों को।
इसमें ही
लेकिन अब कल का इंसिडेंस मुझे अ, क्योंकि शायद ये मैं रोज के सेशंस अटेंड कर रही हूँ उससे मुझे ज्यादा अ, जल्दी समझ में आया और मैंने इमीडिएटली उसको बोल दिया। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि मतलब गुस्सा नहीं आना चाहिए था मुझे, लेकिन आ रहा है। तो <laughs> अभी उसको
जी देखिए, चाहिए तो कुछ नहीं होता है ना। अगर हमारे अंदर विश्वास का भाव नहीं बन पाया है तो अधिक से अधिक हम उसको दबा सकते हैं, गुस्से को, आएगा तो है ही
हम्म। हम्म। हाँ वही हो रहा है, मतलब आता तो है तो भी उसको नहीं आए सक, क्योंकि ना मतलब अ, स्वाद।
जी। नहीं, इसका समाधान ये है कि अपने अंदर विश्वास के भाव पे हम काम करेंगे, इस चीज को देखेंगे कि अगले का इंटेंशन क्या है।
हम्म। हम्म।
वो तो है।
इस चीज को अपने आप में बारीकी से देखेंगे।
इंटेंशन तो अभी कई सारे बच्चों का उसके बाद ये हुआ सर भैया कि अ, ची- तीन चार और बच्चे थे जो कभी पढ़ते नहीं है, मुझे पता है वो पढ़ते ही नहीं है। अब उनको मैंने बहुत अलग अलग तरीके से सभी फैकल्टी ने समझा के देखा है, लेकिन वो नहीं बदले, मतलब वो करना ही नहीं चाहते। तो फिर मैंने उनको नहीं डांटा क्योंकि मुझे पता था ये नहीं करते। तो उनको मैंने सिर्फ इतना ही बोला कि भाई तुम लोगों को नहीं जम रहा है क्या, मैं हेल्प करती हूँ, कुछ तो लिखो, कुछ तो करो। तो दे वर लाइक कि नहीं मैम हमको नहीं आ रहा। मैं बोला जाओ बाबा तुम, फिर मैं फिर से और अपना दिमाग नहीं खराब करना चाहती, ना विरोध का भाव चाहती हूँ ना कुछ और। तो मैंने उनको छोड़ दिया। लेकिन ए- इस बच्चे के साथ ऐसे हुआ कि अ, मतलब I did not expect probably कि वो ऐसे गलतियां करेंगे, पता नहीं क्यों अचानक से मैं कुछ।
जी, तो ये भी एक मुद्दा है, ये भी एक मुद्दा होता है कि हम कुछ संबंधों में कुछ एक्सपेक्टेशन बना लेते हैं, तो एक्सपेक्टेशन पूरा नहीं होते हैं तो फिर हम आवेशित होते हैं।
हाँ? हम्म। हम्म।
बट जिनके साथ हमने एक्सपेक्टेशन बनाया उनका जो हमने इवैल्यूएशन किया है अभी तक, उस इवैल्यूएशन में कोई चूक हो गई, इसलिए वो पूरा नहीं हो पा रहा।
हाँ हाँ।
तो ये भी देखना है कि अभी हम जो एक्सपेक्टेशन बना लेते हैं और व्यक्ति का मूल्यांकन ठीक नहीं कर पाते हैं, तो वो भी एक गलती जुड़ जाती है इसके साथ।
यस। हम्म। हम्म।
एक तो हमको ये एश्योरेंस नहीं है कि चाहना ठीक है अगले व्यक्ति की, दूसरा हमने एक्सपेक्टेशन बना लिया बिना सही मूल्यांकन किए।
हाँ वो तो है भैया, लेकिन मुझे ऐसे कई बार लगता है कि चाहना अ, ठीक है लोगों की, बच्चों की, स्टूडेंट्स के साथ नॉर्मली जैसे ये होता है। <clears throat> लेकिन बच्चे मेहनत नहीं करना चाहते, मतलब अभी उनको इतने बार बोलो कि
रुक जाइए, फिर अभी अभी यहाँ रुक जाइए रुक जाइए, फिर वो गलत हो गया ना। हमको लग रहा है बच्चे मेहनत नहीं करना चाहते, मेहनत नहीं करना चाहते या मेहनत नहीं कर पा रहे हैं।
सर अम, पता नहीं, मतलब शायद नहीं कर पा रहे, लेकिन जो मेरे संस्कार है शायद वो ये बोलते हैं कि वो करते नहीं है।
बट आपके भाव में तो ये हो ना, रुकिए, आपकी बात स्पष्ट हो गई, मैं उसको रिस्पॉन्ड करता हूँ, सुन लीजिए।
हाँ सही है। <laughs>
तो अभी हमारे भाव में यह है कि नहीं करना चाहते मेहनत,
हम्म।
जबकि स्थिति ये हो सकती है कि चाहते तो हैं परंतु की प्रायोरिटी नहीं बनी है। अभी पढ़ाई लिखाई की मेहनत क्यों करें।
हम्म।
अभी हम भी देखें, हम भी स्टूडेंट थे, हमारे पास भी अलग प्रायोरिटीज होंगी। अब I P L का मैच चल रहा है, हम उसको देखेंगे कि पढ़ाई लिखाई करेंगे।
हम्म।
पढ़ाई लिखाई से जो सुख मिलेगा वो तो पता नहीं मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वो तो कई वर्षों बाद मिलेगा। I P L का तो सुख अभी ही मिल रहा है। तो अभी आदमी अपने अंदर तुलन करता है वेरियस ऑप्शंस में, है ना, और उसको I P L के मैच में सुख लग रहा है अभी उसके लिए जा रहा है, घूमने फिरने में सुख लग रहा है, है ना, नई मूवी आ गई है उसको देखने में सुख लग रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अभी बच्चे को नहीं दिख रहा कि पढ़ाई लिखाई से सुख है, कम से कम इस क्षण में तो नहीं है। और इसे बच्चे के साथ नहीं है, वो हमारे साथ भी हो सकता है।
यस।
हमको भी बहुत सारे ऐसे चीजें हो सकती हैं जिसको करना जरूरी लगता है, बट उस क्षण में उसको करने में सुख नहीं लगता, तो कुछ और करते हैं।
हम्म, सही है। अ, ये ये बात भी बोलती हूँ मैं बच्चों को कई बार कि हम लोग भी तुम्हारी उम्र के।
नहीं, बोलने की बात नहीं है, के अभी आपके स्वयं में देखने की बात है। तो दिन भर में भी आप देखेंगे तो आपके पास बहुत सारी जिम्मेदारियां होंगी, बट हर क्षण उस जिम्मेदारी को पूरा करने में सुख नहीं लगता।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और बहुत सारे विचार भी होते हैं, देखो और इतनी जिम्मेदारी अगर मैंने पूरी करी तो और जिम्मेदारियां मेरी बढ़ जाएंगी।
हम्म।
तो बच्चों को भी लगता है कि ये इतनी सारी चीजें उन्होंने डाल दी है सिलेबस में पढ़ने के लिए, है ना।
हम्म।
अब जैसे भी सिलेबस को बार बार रिवाइज किया जा रहा है, नए नए सिलेबस बनाए जा रहे हैं, इसलिए क्योंकि बहुत सारे चीजों का रेलिवेंस कम दिख रहा है। जैसे अभी भी अप्लाइड साइंसेज में फर्स्ट ईयर में बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जा रहे हैं जिसका रेलिवेंस अब कम होता जा रहा है, बट हम तो अभी पढ़ाते जा रहे हैं, बच्चे को उसका रोल दिख नहीं रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म।
और बच्चे का जो अभ्यास है वो तो संवेदना से सुखी होने का हो सकता है, मान्यताओं से सुखी होने का हो सकता है, उसकी पूर्ति हो नहीं रही कि नहीं।
हम्म। हम्म, सही है।
इसको observe करें, है ना जी।
सही है।
अ, नमस्ते भैया, नमस्ते सभी को। अ, भैया जैसा अभी अ, अ, मैंने ऐसा सुना और समझा अ, कि भाव जो है वो ऑपरेट करता है बी वन ब्लॉक में, ऐसा आपने शायद कहा।
नमस्ते। कहाँ कहा मैंने ऐसा नहीं कहा, ये आपने सुना बट मैंने कहा नहीं।
जो जी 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 <laughs> जी भैया जी, हाँ वही मैं थोड़ा स्पष्ट होना चाह रहा था, रीअफर्मेशन एक सॉर्ट ऑफ।
<laughs> नहीं,
जी जी। तो अ,
मैंने कहा भाव, अभी सुन लीजिए इसको, पहले इसको ध्यान से सुनिए।
जी
भाव इच्छा के स्तर पर है, तो अगर चित्रण में है भाव आपका, तो मान्यताओं के भी दबाव में हो सकता है, संवेदनाओं के भी दबाव में हो सकता है, सहज स्वीकृति के आधार पर भी हो सकता है।
जी जी जी
बट यदि भाव चिंतन में स्थापित हो गया है तब वो ब्लॉक बी वन में है और तब वो सही भाव है, उसकी निश्चितता निरंतरता है।
जी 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 जी
जब तक चिंतन में नहीं गया है तब तक निश्चितता निरंतरता नहीं है।
जी जी
अभी कोई सही भाव हो सकता है, अगले क्षण कोई गलत भाव हो सकता है, अभी संबंध का हो सकता है, अगले क्षण विरोध का हो सकता है,
जी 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 जी। अ, अ, तो जी भैया, अ, ये बी वन ब्लॉक में जो ब्लैंक ब्लॉक्स हैं वन टू वाले, वो दृष्टा भाव को इंगित करते हैं।
वो सारा ही है। अभी वन टू पे क्यों जा रहे हैं हम, है ना।
हम्म।
अभी तो ये जो संबंध, व्यवस्था से अस्तित्व, इन सबको देखने का जो प्रयास कर रहे हैं, इन सब जगह दृष्टा भाव है।
जी
तो हम संबंध को भी देख रहे हैं, वो भी दृष्टा भाव है, व्यवस्था को देख रहे हैं, वो भी दृष्टा भाव है, सहअस्तित्व को पूरा देख रहे हैं, वो भी दृष्टा भाव है। तो दृष्टा भाव में तो धीरे धीरे विकसित हो रहा है।
जी। अ, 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 जो ब्लैंक ब्लॉक है, क्या उसके लिए कुछ, अ, जैसे वो उसको नेमिफाई नहीं किया है, अ, क्या उसके लिए कुछ स्पेसिफिक हमें खुद से एक्सप्लोर करके जानना है, या कुछ आप उसके बारे में कहना चाहेंगे?
आप कुछ भी वहां रख लीजिए, आप अल्फा बीटा लिख दीजिए, क्या फर्क पड़ता है। देखिए आपके अंदर संबंध का भाव स्थापित हो ये महत्वपूर्ण है, व्यवस्था का भाव स्थापित हो ये महत्वपूर्ण है, अस्तित्व का भाव स्थापित हो, ये महत्वपूर्ण है,
जी जी
और उसको देखने के लिए आपके अंदर बल भी है, शक्ति भी है। उस बल को देखें हम, उस शक्ति को देखें हम, तो संबंध को देखने का मेरे अंदर बल है, शक्ति भी है, स्थिति में बल है, गति में शक्ति है, तो हम उसको देखें एज it is.
जी।
नाम आप कुछ भी दे लीजिए। देखिए जो दृष्टा भाव में स्थापित होना है ये मुख्य बात है।
It ji
अदरवाइज फिर विचार विचार में तो हम बहुत सारा मेहनत करते ही रहते हैं, फिर हम कोई शब्द रख भी लेंगे अगर, है ना, उस शब्द से हमारा कोई उपकार नहीं होगा।
जी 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 जी। It means जो भाव है वो uh, शुरू से और स्पेस में सबमर्जेंस तक देखने की स्थिति तक भाव जो है वो इनहेरेंट है और कंसिस्टेंट है।
कंसिस्टेंट कहाँ मैंने कहा? अभी तो भाव आपके अंदर कंसिस्टेंट नहीं है।
हाँ, उसकी उसको मैं ऑब्जर्व नहीं कर पा रहा हूँ, वो uh, ये एक अलग पहलू है, पर इनहेरेंटली कंसिस्टेंटली वो प्रिवेल कर रहा है।
आप ऑब्जर्व कर पा रहे हैं तब भी कहाँ कंसिस्टेंसी है? कभी संबंध का है, कभी विरोध का है, कंसिस्टेंसी कहाँ है? अगर आप ब्लॉक बी टू में ऑपरेट कर रहे हैं, कल्पनाशीलता में ऑपरेट कर रहे हैं, है ना, तो कंसिस्टेंसी कहाँ है?
जी
कभी संबंध का है, कभी विरोध का है।
भैया, मैं उसको ऐसे समझ पा रहा हूँ कि जो दुर्भावना है मेरी, मीन सद्भावना नहीं है तो दुर्भावना है, वो पूरी तरह, तो वो भी, वह भी एक भाव का डायमेंशन है जो कि नॉन हारमोनियस है। अब उसको मैंने हारमोनियस डायमेंशन में उसको ट्रांसलेट करना है या ट्रांसफॉर्म करना है, जिस पर ये self exploration चल रहा है। तो जो पूरी यात्रा है वो तो भाव पर काम करने की यात्रा ही है, और उसकी इंटेंसिटी को और वो इनडेप्थनेस को एक्सप्लोर करते चले जाना है, और उसी पूरी प्रक्रिया का जो अल्टीमेट है वो सबमर्जेंस आ जाएगा सेल्फ का।
हाँ, बट अभी आप जो कह रहे थे वो ये बात नहीं थी।
जी
तो अभी अगर दुर्भावना भी है, सद्भावना भी है, तो निश्चितता नहीं है, कंसिस्टेंसी नहीं है,
जी। हम्म। भैया सद्भावना की रेफरेंस में कंसिस्टेंसी नहीं है, भाव की रेफरेंस में है, पर वो हारमोनियस नहीं है।
तो यही हुआ ना इनकंसिस्टेंसी।
मीन्स एनर्जी। जी जी। नहीं,
इनकंसिस्टेंसी और किसको कहेंगे? कभी हारमोनियस है, कभी डिसहारमोनियस है, तो कंसिस्टेंसी कहाँ है?
हाँ हाँ भैया, मैं उसको ऐसे कह रहा हूँ कि जो भाव है, भाव तो है, भाव के दो है, जो अभी तक जो मेजोरिटी पार्ट है वो सद्भावना में या हारमोनियस स्टेट में नहीं गुजर रहा है, जिसको ऑब्जर्व करके उसको समझ के और जीने का प्रयास कर रहे हैं समझपूर्वक। लेकिन एनर्जी या भाव तो एग्जिस्ट कर रहा है, उसके बारे में मैं उसको सुप्त सुप्तावस्था में हूँ या सतत मैं कंसिस्टेंटली उसको सद्भावना के रूप में ट्रांसफर करने का प्रयास, उसको ट्रांसफॉर्म स्वयं को करने का प्रयास कर रहा हूँ आपसे समझ के।
वो भी कहाँ है, वो भी इसको ऑब्जर्व कर लीजिए कि जो प्रयास है कंसिस्टेंट है कि नहीं है।
देखिए, भाव तो आपके अंदर है, भाव आपके अंदर बना हुआ है, क्रियाएं आपके अंदर बनी हुई है, आप उस पर ध्यान दें या ना दें, है ना।
हाँ, वो उसमें तो जी जी जी
तो आपके अंदर इच्छा बनी हुई है, विचार चल रहा है, आशा बनी हुई है, ठीक, ये सब तो चल ही रहा है आपके अंदर, कल्पनाशीलता चल रही है, उसको ध्यान दे या ना दे, सजग रहे या ना रहे।
जी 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 जी
तो ये सब देखें तो ये दिखाई देगा आपको कि अभी निश्चितता निरंतरता किसी एक भाव की नहीं है, क्योंकि अभी सही भाव स्थापित नहीं हुआ है। और उसके लिए जो प्रयास करना है उसमें भी कितनी कंसिस्टेंसी वो भी हम देख लें।
जी
हम कंसिस्टेंट, जैसे सुबह के सत्र में हम सुन रहे हैं तब तो हम प्रयास कर रहे हैं, हो सकता है दिन भर में हमारा ध्यान नहीं है उस पर,
जी ये तो है ही है भैया, जब तक वो पूरा स्थापित नहीं हो जाएगा।
तो फिर कंसिस्टेंसी कहाँ हुई?
जी
अगर दिन भर हम बेहोशी में निकाल दे रहे हैं तो कंसिस्टेंसी कहाँ है? तो कभी सजग है कभी बेहोशी में है, तो कंसिस्टेंसी नहीं हुई ना एफर्ट की।
हाँ, एफ एफर्ट्स की कंसिस्टेंसी वो नहीं, एक तरह से नहीं है, कॉम्पिटेंसी एनहेंस करने का मतलब कुछ इसमें हाँ भी है कुछ नहीं भी है, दोनों ही बातें हैं भैया। मतलब मेरा कहने का यहाँ पर ये मैं अपना ये प्रेजेंट करना चाह रहा था कि आ, मैं आपकी बात समझ गया, स्पष्ट भी हुआ, पर साथ में भाव के जो एलिमेंट है ना, वो उसका बाइफर्केशन दो हुआ, एक सद्भाव एक दुर्भाव। तो दुर्भाव ना की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि अगर सद्भाव नहीं तो दुर्भाव ही है, जिसको हालांकि कहने में मुझे बड़ा आ, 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 कष्ट हो रहा है, क्योंकि स्वयं के बारे में परसेप्शन जो है वो मुझे बिल्कुल सामने दिख रहा है, लेकिन है तो स्थिति वो दुर्भावना की, अगर सद्भावना की नहीं है तो स, अगर हारमोनियस स्टेट है उसमें कंसिस्टेंसी नहीं है, उसमें स्वीकार करता हूँ, और उसी के लिए प्रयास ही हम कर रहे हैं। तो आ, लेकिन भाव है, लेकिन वो राइट अलाइनमेंट में नहीं है। मैं इस अजम्पशंस के बेसिस पे मैंने फॉर्मुलेट किए हैं, अब भाव जो है वो अजम्पशन से ओरिजिनेट हो रहे हैं, रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग से और नॉन हारमोनियस से। हाँ, लेकिन मैं भी अब मुझे इसका ये जवाब ये मिला कि कंसिस्टेंसी इन टर्म्स ऑफ आप जो कह रहे हैं हारमोनियसनेस और राइट अंडरस्टैंडिंग के प्रोसेस के थ्रू natural acceptance को इन टोटलिटी देखने वाला जो प्रोसेस है उसमें तो कंसिस्टेंसी अभी वो प्रयास कर रहे हैं सतत सर। ये ये सर जी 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 भैया, धन्यवाद भैया, धन्यवाद, नमस्ते।
बढ़िया बढ़िया भैया जी।
नमस्ते भैया।
जी नमस्ते।
हाँ, अभी जो शिफा शेख ने प्रश्न रखा था, वो स्टूडेंट है सेकेंड ईयर की हमारे यहाँ, और पिछले एक साल से वो मेरे संपर्क में है और uhv के एक एक प्रपोजल को देख रही है, एक्सप्लोर कर रही है। तो कल जो एक्सरसाइज था उसमें यह था कि जो भाव बन रहा है नेचुरली एक्सेप्टेबल है या नहीं है, आप उसमें कंफर्टेबल है या नहीं है। तो कल मेरे सामने वो शेयर कर रही थी कि पहले तो उसके पेरेंट्स का फोन आया और पेरेंट्स ने उसको आश्वस्त किया कि जो भी रिजल्ट आएगा कोई बात नहीं, हम इसको स्वीकार करेंगे। तो उस समय वो कंफर्टेबल हो गई। और बाद में जब वो फोन होने के बाद, बात होने के बाद जब सोचने लगी कि अगर रिजल्ट खराब आता है तो क्या होगा, फिर मम्मी पापा गुस्सा करेंगे, क्योंकि उसमें एक संस्कार मैंने देखा बना हुआ है कि जब भी कोई उसको बुलाता है, चाहे टीचर हो या पेरेंट्स का फोन हो, तो पहले उसमें डर बन जाता है कि क्या गलती हो गई मुझसे, अब ये क्या करेंगे, मुझे डांटेंगे या मुझे पनिशमेंट करेंगे। तो मुझे लगता है कि उसको ये मार्गदर्शन चाहिए कि इन स्थितियों से कैसे निपटा जाए।
वही तो संबंध के प्रति आश्वस्ति नहीं है। तो अगर वो अभी बारहवीं का एग्जाम दिया, कौन सा एग्जाम उन्होंने दिया अभी?
नहीं, सेकेंड ईयर सी एस सी में है, पढ़ रही है वो तो।
अच्छा अच्छा, तो अभी जो स्टूडेंट का वर्कशॉप हो रहा है जी, स्टूडेंट्स का जो वर्कशॉप हो रहा है उसको अटेंड करें तो भाव स्पष्ट होंगे, विश्वास का भाव क्या है, सम्मान का भाव क्या है।
फर्स्ट फर्स्ट ईयर के एक दो सब्जेक्ट। जी जी जी
तो ये जो स्वयं में संदेह है संबंधों को लेकर, भय है, है ना, आश्वस्ति का अभाव है, ये तो वहीं से ठीक होगा।
जी।
तो उन बातों को ध्यान से सुने। एक तो मानव की स्पष्टता बने, मैं और शरीर को देख पाए हम, कम से कम उसका हमें प्रस्ताव का तो विश्लेषण कर पाए ठीक से। वैसे मैं और मैं का जो संबंध है उसमें जो भाव है उसको हम देख पाए, उसके लिए कम से कम अभ्यास कर पाए कुछ, तो वहां से उनको अपने आप में एक गति दिखाई देगी।
उसने भैया उसने वर्कशॉप तो किए हुए हैं, लेकिन पूरी तरह से नहीं किया। U H V to का जो हमारे पास फेस टू फेस था वो उसको उसने पूरा अटेंड किया, लेकिन स्टूडेंट होने से वो कोई सर्टिफिकेट वगैरह नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी अभी एक साल में काफी अंतर दिख रहा है उसमें।
जी
जी
बढ़िया भैया।
जी
तो मतलब देखिए विधि तो यही है, हम सबके सुख होने सुखी होने की विधि तो यही है, स्वयं में सही समझ सही भाव इंश्योर करना।
जी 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 जी
और समय तो लगता ही, हम सबको लग रहा है, तो बस उस प्रोसेस में आना है।
जी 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 भैया, thank you.
जी, बच्चे को भी आना है, बड़े को भी आना है, बुजुर्ग को भी आना है।
नमस्ते भैया, नमस्ते सभी को।
नमस्ते।
अ, भैया अभी जो डिस्कशन चल रहा था, अ, दीदी ने भी शेयर किया और भैया ने भी शेयर किया था, तो सिमिलर मेरा भी कल एक्सपीरियंस रहा। अ, गुस्सा तो नहीं आया किस अ, बात पे, लेकिन ये समझ में आया कि थोड़ी मेरी कॉम्पिटेंसी कम है, मैं उसको बढ़ाना चाहती हूँ। तो अ, ये जो भाव तो समझ, मतलब कल के एक्सरसाइज में भाव का तो हो गया कि कहाँ पे विरोध आ रहा है, कहाँ पे स्नेह का भाव है, affection का भाव है, और मैं देख भी पा रही थी। लेकिन चिंतन में जाना है, इसका थोड़ा सा मुझे एक्सप्लेनेशन चाहिए था कि चिंतन में जाना है इसका मतलब हमें राइट इवैल्यूएशन करना है या कुछ और है भैया?
चिंतन में जाना है मतलब उस भाव को स्पष्ट रूप से देखना है।
ओके। हम्म।
विश्वास का भाव है, सम्मान का भाव है, इसको देखना है। अगले के इंटेंशन को साफ साफ देखना है, मुझे अपने इंटेंशन को साफ साफ देखना है,
हम्म।
मैं और शरीर को साफ साफ देखना है। तो ये ब्लॉक जीवन में हम काम कर पाते हैं।
तो अभी जो भाव हमें दिख, मुझे दिखा है कल स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्शन होते हुए भी और घर में भी, तो अ, उस वो तो स, मतलब मिक्स है, मतलब विरोध का भी है और कहीं पे अ, अच्छा भी था। तो अभी चिंतन में उसको आ, मतलब वो चिंतन में स्पष्ट हो गया क्या भैया?
नहीं <laughs> ये तो अभी विश्लेषण हो रहा है उसका, भाव का।
ओके, हाँ।
चिंतन का मतलब तो मुझे दिख जाए कि ऐसा ही है, हर मानव दूसरे को सुखी ही करना चाहता है, ये दिख जाए।
तो ओके, अच्छा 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 भैया, हाँ ठीक है ठीक है। भैया इसके ऊपर करती हूँ। <laughs> ठीक है भैया।
बढ़िया बढ़िया दीदी।
जी भैया नमस्ते।
नमस्ते। नमस्ते भैया।
जी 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 मैं इस विमर्श में चल रहा था कि अभी आपने बोला था बच्चे पढ़ना नहीं चाहते या पढ़ नहीं पा रहे हैं। ये विमर्श किसी भी डायलॉग पे उस पर लगाए अपन action के ऊपर, बड़ा ही सकारात्मक मुझे शब्द लगाइए कि हम कर नहीं पा रहे हैं, कर नहीं सकते हैं। ये ये बहुत अच्छी शब्द आपकी मैंने वर्ड मेरे को लगा, और इसको हमारी हर जगह अप्लाई करेंगे तो फिर तुम कर नहीं सकते हैं तो वो डायलॉग बहुत एक या दो परसेंट उसका existence रह जाएगा फिर तो। बहुत अच्छी चीज आप मुझे अच्छी लगी, इसलिए मैंने इसको स्वीकारोक्ति के रूप में व्यक्त किया सर। जी
जी बढ़िया भैया, बस और क्लैरिफाई कर दूं कि करना नहीं चाहते एक बात है, कर नहीं सकते दूसरी बात है, कर नहीं पा रहे तीसरी बात है। तो दिखता है कि करना चाहते हैं, कर सकते हैं, कर नहीं पा रहे,
जी बहुत सही,
तो पोटेंशियल है, कर सकते हैं, इंटेंशन है, करना चाहते हैं, बट कॉम्पिटेंस नहीं, इसलिए कर नहीं पा रहे।
बिल्कुल उसकी एनर्जी, बिल्कुल भैया उनकी एनर्जी बढ़ाने, जी जी अच्छा लगा मुझे कि ये, ये उनकी एनर्जी बढ़ाने के लिए, उनकी सकारात्मकता पैदा करने के लिए हम उनको ऐसा क्रिएशन दे सकते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी बात। किसी भी डायलॉग, किसी भी action के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए बहुत अच्छी बात। Thank you भैया।
जी बढ़िया भैया।
हाँ नमस्कार।
जी नमस्ते।
मैं कह रहा था कि कल्पनाशीलता के तीन सोर्स बताए आपने। एक तो अ, स्वभाव समझ, दूसरा बताया मान्यता, तो और तीसरा बताया संवेदना।
जी।
इसमें पहले दो जो हैं स्वभाव के आधार पे या मान्यता के आधार पे, उसके आधार पे हमारा भाव बनता है। लेकिन ये जो संवेदना है इसके आधार पे तो आस्वादन होता है, तो ये खाली मन के स्तर पे है या ये भी अ, चित्रण से नीचे है, ये समझना था मुझे।
तो उस आस्वादन से सुखी होने का भाव तो बनता है ना,
अच्छा।
कभी तो उसको करते हैं।
अच्छा।
हम्म हम्म।
हमको लगता है कि यहाँ से पचास किलोमीटर दूर किसी ढाबे पे आलू पराठा मिलता है जो बड़ा स्वादिष्ट है, फिर हम निर्णय लेते हैं कि चलना है।
तो
उसके पीछे भाव तो ये बनना कि जब उस आलू पराठा को खाएंगे तो बड़ा सुखी रहेंगे कि नहीं।
अच्छा, नहीं जैसे मैं वहाँ गया था कानपुर, तो वहाँ मैंने गणेश सर से सुना भी कि ज्यादातर समय हम लोग आस्वादन चयन के स्तर पे रहते हैं, मन के स्तर पे, विचार भी बहुत कम करते हैं। तो आ, मुझे लगा रे तो वास्तव में सही बात कर रहे हैं कि हम साढ़े चार पांच क्रिया में भी नहीं, सामान्यतः दो क्रिया में ही रहते हैं। तो फिर मुझे लगा शायद ये ऐसे कि संवेदना हुई और उसके आधार पे चयन कर लिया आस्वादन करते हुए, शायद इसलिए वो कह रहे हैं कि दो क्रिया ही रहती है ज्यादातर समय, इतनी बेहोशी की स्थिति है।
जी, तो हो सकता है कि हाँ, तो जब हम चयन आस्वादन के स्तर भी जी रहे हैं तो वहां भी उस आस्वादन से सुखी होने का भाव है, बट हमको उसका पता भी नहीं रहता और हम उसके लिए ठीक से विचार भी नहीं कर रहे, बस उस आस्वादन की आशा में हम चयन करते रहते हैं कि फिर से पूरा हो जाए, फिर से पूरा हो जाए। तो हमारा जीन आप अगर देखें तो प्राइमरली चयन आस्वादन के स्तर पे बना रहता है, हम उसके लिए ठीक से विचार भी नहीं कर पाते। जैसे अगर उसी को देखें, भाई आस्वादन हुआ, कितनी देर तक हुआ, इसका विचार अगर हम करें, इसका विश्लेषण करें, उपलब्धि हुई कितनी देर तक हुई, तो उसका हम ठीक ठीक मूल्यांकन करने की स्थिति में आ पाएंगे। अभी उसका विचार भी नहीं करते। और कई बार लगता है कि देखो अभी तो इतनी देर हुआ, इसको और बनाए रखें। ये अगर हम अपने आप से पूछें कि और देर भी बनाए रखेंगे तो भी क्या हमारी स्थिति बदलेगी? यही बनी रहेगी। तो आप पाएंगे कई सारे आस्वादन के अभ्यास हैं, है ना, हमारे पिछले कई वर्षों से बने हुए हैं, हम उसको पूरा भी कर रहे हैं बट उस पर ठीक से विचार भी नहीं कर रहे हैं कि इसकी उपलब्धि क्या हो रही है कि नहीं। सुनील भैया, आवाज आ रही मेरी?
जी भैया, आवाज आ रही।
चित्रण क्रिया हो रही है, चित्रण से तो फिर नीचे आएंगे तो बीच में तुलना विश्लेषण भी आएगा, तो फिर तो विचार आएगा।
हाँ, तो चित्रण क्रिया हो तो रही है,
ये यूं कहते हैं न्यूनतम मिनिमम कर रहे हैं विचार।
हाँ चित्रण क्रिया हो तो रही है बट अभी ठीक से डेवलप नहीं है। जैसे हम अभी संबंध को चित्रित नहीं कर पा रहे, व्यवस्था को चित्रित नहीं कर पा रहे, सहअस्तित्व को चित्रित नहीं कर पा रहे, है ना।
हम्म हम्म
बस जहाँ पे सुख की आशा लगी हुई है उतने भर को थोड़ा चित्रित करते हैं और उसके लिए हम दौड़ पड़ते हैं।
तो चित्रण की क्रिया ठीक से विकसित नहीं है। विश्लेषण भी हम बहुत लिमिटेड कर रहे हैं। जैसे अगर ठीक से बैठ के विश्लेषण ही करें तो जरूर पूछेंगे अपने आप से कि मैं ये जो जी रहा हूँ, है ना, इसमें क्या उपलब्धि है, इसको पूछेंगे हम, इसमें प्रयोजन क्या है, इसका निष्कर्ष क्या है, जो मैं कर रहा हूँ उसको हम ठीक से अपने आप में एनालाइज करेंगे कि क्या कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ। तो ये सब अभी हम उतना भी ठीक।
तो इसको यूं
जी
इसको मैं यूं समझ लूं फिर कि सामान्यतः हम संवेदनाओं के आधार पर आस्वादन चयन करते हैं, विचार बहुत कम करते हैं, उसमें मिनिमम करते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हम विचार भी कर रहे हैं, तो इसलिए जब कम करते हैं तो चिंतन तो हो ही रहा है, इच्छा तो बनी रही है, भाव तो बनी रहा है, लेकिन वो मिनिमम है, तुलन विश्लेषण भी मिनिमम है और आस्वादन चयन ज्यादा।
जी,
इसलिए दो क्रिया जब बोल रहे हैं कि सामने दो क्रिया चलती है, उस समय ऊपर की तीन भी चल तो रही है पर मिनिमम है, ऐसा कह ले।
बट ये कोई यूनिवर्सल बट ये कोई यूनिवर्सल बात नहीं है। हो सकता है कोई व्यक्ति विचारों में ज्यादा जीता है, ऐसा भी हो सकता है, कोई व्यक्ति विचारों में ज्यादा जीता है, तो उसके अंदर आप पाएंगे कि संवेदना से सुखी होने की प्रवृत्ति कम है, बट वो बहुत सारा थियरी और ये सब चीजें है ना, विश्लेषण कर रहा है, उनके बीच में एनालिसिस कर रहा है, कंपेयरिंग कर रहा है, है ना, या हर व्यक्ति हर ऑप्शन को लेकर बहुत सारा उसमें विश्लेषण कर रहा है। तो ये भी हो सकता है कि विचारों में कोई व्यक्ति ज्यादा जी रहा है, कोई ऐसा व्यक्ति हो भाव में ज्यादा जीता है, वो विचार भी कम करता है, है ना। संबंध भले उसको पूरा नहीं दिख रहा, बट संबंध के लिए ही करना है, ये उसने अपने अंदर एक निष्ठा बना ली है। व्यवस्था उसको पूरी नहीं दिख रही, बट व्यवस्था के लिए ही जीना है, इसने एक निष्ठा बना ली है। तो कई लोग होंगे जो दिखाई देगा कि भाव के स्तर पर ज्यादा जीते हैं, कुछ लोग होंगे जो विचार के स्तर पर ज्यादा जीते हैं, कुछ लोग होंगे जो चयन आस्वादन के स्तर पर ज्यादा जीते हैं। तो कोई ऐसा यूनिवर्सल रूल नहीं है कि हम चयन आस्वादन के स्तर पे ही जीते हैं, वो तो डिपेंड करता है हमारे कॉम्पिटेंस पे कि अभी हम कहाँ खड़े हैं। जी
ओके ठीक है। नहीं, एक जैसे ये भी आया था वो सेल्फ से बॉडी को देखते वाली इसमें एक्सरसाइज में कि शरीर से हम खाली आदान प्रदान करते हैं, तो उस समय जब हम संवेदनाओं को पढ़ते हैं या निर्णय करते हैं पढ़ने का, तो उसके बाद उसको अपनी मान्यता संस्कार के आधार पे अर्थ देते हैं और फिर उसके आधार पे हम सुखी दुखी होते हैं और फिर आगे का action होता है इसमें जीवन में। तो इसका मतलब है संवेदनाओं को पढ़ते हैं तब भी मान्यताओं के आधार पे, तो ऊपर से चलेगी क्रिया नीचे।
हाँ, वो तो है, मान्यता कहीं आधार में बना हुआ है, संस्कार रूप में बना हुआ है, और उसके साथ कुछ भाव भी बना हुआ है उस बात से सुखी होने का, उस संवेदना से सुखी होने का, और विचार भी किया संक्षेप में कि ये संवेदना कैसे पूरी होगी, है ना, और फिर उसमें लग गए हम।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है।
जी बढ़िया बढ़िया भैया।
हाँ, हाँ।
तो अपनी स्थिति का हम स्वमूल्यांकन कर सकते हैं। ये हम देख सकते हैं कि हमारे में जो भाव रहता है उसी के आधार पर हमारे सुख दुख का निर्णय होता है। यदि मेरा भाव मुझे सहज स्वीकार है तो मैं संगीत में रहता हूँ, सुखी रहता हूँ, और यदि मेरा भाव मुझे सहज स्वीकार नहीं है तो मैं अंतर्विरोध में रहता हूँ, दुखी रहता हूँ। तो सहज भाव के साथ मैं सुखी रहता हूँ, असहज भाव के साथ मैं दुखी रहता हूँ। हमें इस अभ्यास को हर क्षण करना है। तो ये हमको दिखाई दिया कि अल्टीमेटली सारा सुख दुख जो है वो मेरे अंदर है, है ना, मेरे भाव में है, मेरी कल्पनाशीलता में है। तो उसको हमें अगर ये दिख जाए कि अल्टीमेटली सुख दुख यहाँ है तो इस पर ठीक से काम करेंगे। अभी हम सुख को जो बाहर मानते हैं कि भाई हमारा स्पाउस ऐसा हो, हमारे बच्चे ऐसे हो, हमारे पेरेंट्स ऐसे हो, हमारा शरीर ऐसा हो, हमारी सुविधाएं ऐसी हो तो हम सुखी रहेंगे, ये जो हमने मान लिया तो यहाँ पे हम फंस जाते हैं। हमको दिखता है कि हमारा भाव विचार जब सहज रूप से स्वीकार होता है तो हम सुखी रहते हैं। अगला व्यक्ति जैसा होता है उसके अनुसार हम उसकी योग्यता का आकलन करके निर्वाह करते हैं। तो इस बात को हम अपने आप में देख सकते हैं कि सहज भाव होता है तो मैं सुखी रहता हूँ, बाहर चीजें ठीक है बट हो सकता है हम सहज ना हो। जैसे कल एक वर्कशॉप शुरू हुआ है यहाँ इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में, तो एक पार्टिसिपेंट शेयर कर रही थी ब्रेक के समय कि सब कुछ तो है, है ना, तो मैं भी जॉब कर रही हूँ, पेरेंट स्पाउस भी जॉब कर रहे हैं, और ये सारी सुविधाएं मैं जुटा ली हैं, उसको बढ़ाते भी जा रहे हैं, बट समहाउ मैं अपने अंदर बहुत डीपली अनकंफर्टेबल हूँ कि सब मैं क्या कर रही हूँ, क्यों कर रही हूँ। तो बाहर की चीजें भले अनुकूल बनी हुई हैं बट हमारे अंदर इसको लेकर यदि प्रश्न जग जाए तो हम अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। तो हमारे भाव विचार में हमारा सुख है दुख है। बाहर की चीजें मान लीजिए अनुकूल भी नहीं है, प्रतिकूल है, बट हमको समाधान दिख रहा है तो मेरा भाव सहज बना रहता है। बाहर की चीजें अनुकूल बनी हुई है बट मेरे अंदर समाधान नहीं है कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्यों जी रहे हैं, क्यों कर रहे हैं इसको, कि नहीं, तो हम आराम में नहीं रहते, हम दुखी रहते हैं। तो ये बात हमको अपने आप में observe करनी है।
जी भैया नमस्ते।
नमस्ते।
नमस्ते सभी को। भैया वो कल जो अभ्यास का था तो उसमें आपका एक था वो कि सजगता को अपने बनाए रखें, तो इस चीज को करने पर थोड़ा ठीक लग रहा है जो है उस पर अब अभी अधिक चर्चा नहीं करेंगे। जो जितना एक्सरसाइज जो भी असाइनमेंट था तो उसको करने से और अपने सजगता को बनाए रखने से मुझे अपने में ठीक लग रहा है। तो एक तो ये बात बताना था। दूसरा भैया अभी जो एक भैया पूछ रहे थे तो उसमें मुझे ये पूछना है कि आप क्या हमें बताएंगे कि जो संबंध है तो संबंध में बिल्कुल ही अपेक्षा नहीं होना एक सही स्थिति है, या संबंध में अपेक्षा तो होंगी ही, वो पूरा होना या नहीं होना वो एक दूसरे के योग्यता पर निर्भर करता है। इस पे आप क्या कहेंगे, ये पूछना चाह रहे हैं। जी
जी, तो अपेक्षा नहीं होना समाधान नहीं है, अपेक्षा सही होना समाधान है।
जी।
तो हम जब अपनी योग्यता का ठीक ठीक आकलन करते हैं, दूसरे की योग्यता का ठीक ठीक आकलन कर पाते हैं, तो अपेक्षाएं सही बनी रहती हैं।
जी
जैसे हम एक छोटे बच्चे से अपेक्षा नहीं करेंगे कि दौड़ कर वो सौ मीटर है ना दो मिनट में क्रॉस कर जाए, नहीं अपेक्षा रखेंगे, तो उसकी योग्यता का हम आकलन कर लेते हैं।
जी। जी
वैसे ही हम किसी नासमझ व्यक्ति से आकलन नहीं, अपेक्षा नहीं रख पाते कि अपने आप में निरंतर सुखी रह पाएगा, और ना हम इस बात को अपने आप में भी है ना अपेक्षा रखते हैं कि हम बिना समझे सुखी हो जाएंगे। तो हम जितना समझ पा रहे हैं उतना सुख बन पाएगा। तो हम अपेक्षा सही रखेंगे, ना कि नहीं रखेंगे। अपेक्षा तो होती ही है। जैसे अभी आप हमसे प्रश्न करें तो अपेक्षा तो है ही ना कि मैं रिस्पॉन्ड करूं।
जी जी भैया।
तो हम किसी से बात कर रहे हैं तो अपेक्षा तो है कि मेरी बात सुने, नहीं तो हम क्यों बोलेंगे,
जी
है ना। हम खाना पकाए तो अपेक्षा तो है कि पक जाएगा, <laughs> तो क्यों पकाने जाएंगे।
जी
<laughs> तो अपेक्षा में प्रॉब्लम नहीं है, अपेक्षा के सही नहीं होने में प्रॉब्लम है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। और भैया ये जो जैसे हम लोग मतलब सुनते रहते हैं कि मतलब उसको हम स्वीकार नहीं कर पाए, इसको स्वीकार नहीं कर पाए, तो कुछ स्थिति ऐसी होती है जो उसको हम कैसे मतलब स्वीकार कर पाएंगे। अब मान लीजिए झूठ है, छल है, कपट है, मैनिपुलेशन है, या कहीं पर कुछ गलत रॉन्ग डीड लोग कर रहे हैं, गलत चीज कर रहे हैं, या मान लीजिए हम ही से कुछ गलती हुई, तो ये जो चीज है उसको हम कैसे स्वीकार कर लेंगे, इसको स्वीकार।
तो ये बात स्वीकार है कि मैं देखिए मेरी योग्यता की इतनी कमी है अभी। देखिए अभी तो हम अपने आप को बहुत कई बार ना योग्य मान लेते हैं, और अगर हम डीप डाउन जाके इवैल्यूएशन करें अपना तो दिखता है कि योग्यता नहीं है अभी हमारी।
जी
तो अगर हमसे भी कोई गलती हो रही है तो तो हो सकता है टिप ऑफ the iceberg है जो एक्सप्रेशन में आया, बहुत सारा कुछ है जो एक्सप्रेशन में नहीं आया, जहाँ हमारी योग्यता कम पड़ रही है।
जी
तो अभी आप देखें तो हो सकता है अभी हमने संबंध को बिल्कुल भी ना देखा पा देखा हो देखा हो है ना, संबंध के भाव का चिंतन ही नहीं हो पा रहा, व्यवस्था का बोध ही नहीं हो पा रहा, अस्तित्व का अनुभव नहीं हुआ है।
हाँ हाँ
तो इतनी सारी अयोग्यता तो बनी हुई है,
जी जी
तो जड़ में तो कुछ अभी है नहीं, है ना।
तो उसके बाद अगर हम जड़ में खाद पानी सही नहीं डालेंगे तो पत्तियां तो सूखेंगी।
जी।
अब एक पत्ती के सूखने से हम परेशान हो रहे हैं, तो देखो पत्ती सूख गई, और उसको हम ऊपर से रंग रोहन कर रहे हैं, उसको पीले के बजाय हरा रंग रहे हैं, उससे कुछ नहीं निकलता। तो हमको दिखाई देगा कि हमारे अंदर भी संबंध का चिंतन हुआ नहीं है, व्यवस्था का बोध हुआ नहीं है, संस्कृत का अनुभव हुआ नहीं है।
जी।
तो गलतियां तो होनी ही है।
जी।
तो अपेक्षा भी हम यही रखेंगे कि अभी तो इसके अभाव में जितनी गलतियां हमको लग रही वो कम है, और ज्यादा गलतियां मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ।
जी।
तो अपने आप की जो अपेक्षा है वो भी हम उसको ठीक से निश्चित कर पाएंगे।
जी।
फिर वैसे हमको जब अपने बारे में क्लैरिटी होती है, दूसरे के बारे में क्लैरिटी होती है।
जी। जी।
तो दूसरा व्यक्ति भी अगर कहीं सुविधा से सुखी होने का प्रयास कर रहा है, संवेदना सुखी होने का प्रयास कर रहा है, मान्यताओं के आधार पर सम्मान पाने का प्रयास कर रहा है, तो उसके अंदर फिर वो सारा गलत अभ्यास दिखाई दे सकता है। उसकी एक मात्रा की बात है, वो हमारे साथ नहीं करा, किसी और के साथ कर सकता है।
जी। हम्म, जी। जी भैया इस पर।
जी, इसको ठीक से ऑब्जर्व करें दीदी, भाव के स्तर पर। देखिए अभी एक्सप्रेशन पे हमारा बहुत सारा ध्यान जाता है और जीने में हम दूसरे के व्यवहार से आहत होकर बहुत सारा विचार करते हैं, बट ये जो क्लैरिटी होनी है समझ के स्तर पर, भाव के स्तर पर, वो इम्पोर्टेंट है।
जी। जी भैया। हम्म।
बढ़िया दीदी।
जी भैया धन्यवाद, सभी को धन्यवाद जी।
जी जी
भैया मेरा अ, एक छोटा सा सवाल है जो इसमें अ, लाइन नंबर तीन में दिख रहा है कि जो भाव मुझे स्वीकार ही नहीं है।
जी।
भैया can you hear me?
अच्छा, उसको लगा देते हैं।
हाँ भैया।
हाँ हाँ बिल्कुल जी।
हाँ, जो भाव, आज बहुत अच्छी बढ़िया चर्चा चल रही है भैया, हमेशा ही चलती है, तो वो मेरे मन में आए क्यों जो मुझे अंतर्विरोध पैदा कर रही है? अगर मुझे वो भाव मंजूर ही नहीं है तो वो भाव मेरे मन में सहज स्वीकृति से आना ही नहीं चाहिए, ताकि मेरा भाव जो है वो हमेशा सुखमय बना रहे। ऐसा मतलब ऐसा मुझे लगता है, ये मेरा जानना है या मैं मानता हूँ कि जो भी मेरे जिससे मेरी जमती नहीं है, इंग्लिश में भी मैंने थोड़ा सुना है, वो अगर मेरे सामने आता भी है या समझो, सबसे पहले तो मेरी सबसे जमनी चाहिए। अगर मेरी जमती नहीं है तो भी मैंने अपने दिल को ये समझाना है कि मेरा भाव बिगड़े नहीं। तो ये ऐसा ठीक है क्या? मतलब मैं हमेशा सुखमय स्थिति में ही रहना चाहता हूँ।
कौन समझाएगा?
तो ये हाँ
आप ही के अंदर भाव है, आप इस भाव का पोषण कर रहे हैं,
जी भैया।
तो समझाने वाले तो आप ही है ना। तो अभी हमको लगता है कि इस क्षण में तो इसी भाव से सुख है, तो अगले व्यक्ति ने हमारे साथ धोखा किया है, आज मिल गया है रास्ते में, तो इसको उठा के पटक दो पहले, तब बाकी चीजें समझी जाएंगी।
हाँ हाँ
तो अभी तो हमारे को लगता है कि इस क्षण में तो इसको उठा के पटकने से जो सुख मिलेगा, उसके आगे बाकी सारे सुख फीके पड़ेंगे।
हाँ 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 हाँ।
<laughs> तो आप उसी का विचार करते हैं, फिर वही भाव रखते हैं अपने अंदर।
<laughs>
तो हमको जिस क्षण जो सुख लगता है हम उस भाव को लेके चलते हैं।
हाँ
तो कभी संवेदना से सुखी होने का लगता है तो संवेदना से सुखी होने का भाव बना रहता है। कभी किसी मान्यता के पूरा होने से, विरोध के पूरा होने से, अव्यवस्था फैलाने से हमको सुख लगता है, हम वही करते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
संघर्ष करने से सुख लगता है, हम वही करते हैं। तो हमको जिसमें सुख लगता है वो हम करते हैं, और सुख क्या है हमने समझा नहीं है,
जी जी भैया, जी भैया।
तो हम दुख से निकलने के लिए कुछ ना कुछ करते रहते हैं। अभी हम देखें तो प्राइमरीली हम सुखी होने के अर्थ में नहीं करते हैं ज्यादा काम।
हाँ
जो सुनील भैया भी कह रहे थे उसका भी अगर थोड़ा और एक्सटेंड किया जाए तो हम ज्यादातर समय तो सुखी होने के लिए काम नहीं कर रहे हैं, दुख से निकलने के लिए काम कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा, मतलब हमने मान लिया है कि सारा दुख ही दुख है।
नहीं, नहीं भी माना हो, अभी जो दुख है उससे कैसे निकलेंगे?
हाँ। नहीं, लेकिन समझो, मैं मैं अपने बारे में बात कर रहा हूँ। मैं ये मानता हूँ कि जो हमको मिल रहा है वो हमारा मतलब सुखी है। ये इतना ही हमारे क्या बोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं ना कि हमारे पक्ष में या हमारा पार्टिसिपेशन या हमारी भागीदारी में इतना ही सुख हमको मिलना था, इससे अधिक नहीं मिल पाएगा। तो हम जो मिल रहा है उसी में सुख।
ये आपने अभी तो माना जी, अभी माना, और आपके मित्र को उससे ज्यादा मिल गया, तो आपको लगता है कि ऐसा तो नहीं मेरा मानना गलत हो गया।
हाँ
तो आपने माना फॉर एग्जाम्पल कि भाई ठीक है असिस्टेंट प्रोफेसर बनेंगे फॉर एग्जाम्पल, है ना, और इसमें मेरा सुख है, उम्र भर बने रहे तो अच्छा है।
हाँ हाँ हाँ
आपको जो कहते हैं जूनियर आया और एसोसिएट बन गया और आप असिस्टेंट बने रह गए, तो आपके उस मानने पे क्वेश्चन उठ जाता है कि ये फालतू में माने हुए थे, है ना, हम भी एसोसिएट बन गए होते अगर नहीं माने होते तो।
हाँ हाँ। यस। हाँ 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 हाँ। तो लेकिन ये तो मेरे मानने पे ही है ना। अगर मैं एक आधा व्यक्ति, मैं अपनी बारे में बात कर रहा हूँ कि मुझे कोई कुछ भी बनता है, प्राइम मिनिस्टर बनता है, तो मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं है। मैं अपने जो मैं हूँ वो मैं बहुत सुखी हूँ। अगर ऐसा सबने मान लिया है तो ये चलेगा क्या?
नहीं चलेगा। अब अगला व्यक्ति जो है आपको परेशान कर रहा है, अगला व्यक्ति आपका शोषण कर रहा है, आप मान लीजिए कि मैं सुखी हूँ, इस शोषण के साथ मैं सुखी हूँ, चलेगा क्या?
नहीं चलेगा। अच्छा अच्छा, शोषण करता है तो नहीं, बरा ये बात बराबर है। अच्छा अच्छा, इसमें तो फिर मेरे अंतर, हाँ, अंतर विरोध पड़ रहा है।
नहीं, तो ये एक उदाहरण लिया मैंने, ऐसे हजारों उदाहरण हो सकते हैं।
हाँ हाँ।
ये एक उदाहरण मैंने लिया, ऐसे हजारों उदाहरण हो सकते हैं कि अगला व्यक्ति मेरा शोषण कर रहा है, मैं कैसे मान लूं कि मैं सुखी हूँ, है ना,
अच्छा, बिना मेरे कुछ गलती के या कुछ करके वो मेरे ऊपर कुछ ब्लेम कर रहा है या शोषण कर रहा है, तो अंतर्विरोध में चला।
कुछ भी उदाहरण हो सकता है। तो मान के तो काम नहीं चलेगा, कंडीशनिंग से काम नहीं चलेगा, कंडीशनिंग है, है ना, कि जो है उसको पर्याप्त मान लो, उसके पीछे कुछ तर्क लगा दो कि भाई यही है ना, फॉर एग्जाम्पल जैसे हम लोग बोल देते हैं कई बार, यही हमारे भाग्य में था, है ना, यही मिलना था,
अच्छा अच्छा। हाँ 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 हाँ, करेक्ट करेक्ट करेक्ट। हाँ, वो, वो मैं वही पॉइंट पे आ रहा था और या फिर दूसरा उसका एक पहलू, हाँ एक ही मिनट लूंगा लास्ट।
तो ऐसे बोलने से काम नहीं चलेगा।
दूसरा ये पहलू ये हो सकता है कि शुरू में हमने एकदम जब डिस्कशन शुरू किया, शुरू शुरू के महीने दो महीने पहले, तब ये माना था कि ये जो सारे लॉज है, ये कोई लॉ वाले सर ने बात किया था कि ये these are not applicable on saints and पागल, बराबर है कि नहीं, कि जो अपने आप में बहुत पहुंचा हुआ आदमी है तो उसके ऊपर ये सारे निर्विकार ही वो रहता है, उसके ऊपर ये कुछ लागू नहीं होता, बराबर है भैया?
क्या लागू नहीं होता? रुके रुके, क्या लागू नहीं होता?
ये जो आपने बोल रहे ना कि कोई मुझे ए, एक गाल पे थप्पड़ मारता है तो मैं दूसरा गाल आगे कर देता हूँ।
नहीं नहीं, ये सब उल्टा पुल्टा हो गया, सुनने में ही गलती हो गई। ये बात हो रही थी कि ये प्रेजेंट डे साइकोलॉजी है, अभी जो मनोविज्ञान पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, अगर उसके आप किताब उठा के देखेंगे तो उसमें पहले या दूसरे पन्ने पे लिखा रहता है कि आगे जितनी बातें लिखी हैं इसको थियरी के रूप में, है ना, ये सारी थियरी दो लोगों पे लागू नहीं होता, या तो पागल व्यक्ति पे या
हाँ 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 जी भैया, हाँ हाँ यस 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 भैया, ये मैंने मैंने ध्यान में रखा ये। <laughs> उसमें से एक मैं अपने आप को समझ लेता हूँ <laughs> जो भी है।
नहीं नहीं रुकिए, उससे फिर है ना मिसलीडिंग होगा। तो वो जो अभी करंट साइकोलॉजी है उसमें लिमिटेशन बता रहे हैं कि पागल या संत व्यक्ति पे लागू नहीं होता।
हाँ हाँ भैया, हाँ हाँ
तो उसमें तो हम पहले ही जो मानव चेतना में जी सकता है व्यक्ति, उसको हम संत कह रहे हैं। तो हम तो वहाँ बात ही उन लोग जैसा जी रहे हैं उसी कर रहे हैं, जैसा उनकी सहज स्वीकृति उसकी तो हम बात ही नहीं कर रहे
जी भैया, जी भैया।
जी। तो असाइनमेंट में ये रहेगा, है ना, इस बात को मैं देखूं कि सहज भाव के साथ मैं सुखी रहता हूँ, असहज भाव के साथ मैं दुखी रहता हूँ। इस अभ्यास को हमें हर क्षण करना है।